इंस्पेक्टर अश्विनिक कुमार की होई हत्या पर बिहार की सियासत में भूचा लागया है इसी कड़ी में हमके प्रवक्ता दाने शुरीजमा ने इस घटना की कड़ी निंदा की और ममता सरकार और नेता पतिपक्ष तेजस्पी यादो पर हमला बोला उन्होंने गाए कि तेजस्पी यादों ने बंगाल जाकर ममता बनरजी के लिए चुनावी प्रचार की लेकिन सरकार की तारिफ की लेकिन इंस्पेक्टर की हत्या पर मौन क्यों बताते चली कि अपराजों के धर पकर में किशन गंज से लगी बिहार और पशिम मंगाल की सीमा पर इंस्पेक्टर अश्विनी कुमार को भीर ने घेर कर माड डाला जानकारी के मुताबिक शापेमारी से पहले इंस्पेक्टर ने अस्थारी पंजी पाड़ा थाने को भी सोचना दी थी बाजूद इसके यह घटना घट गए मंगाल में किशन गिंज के सदर इंस्पेक्टर अश्विनी कुमार जी की मौब लिंचिंग नुही मौत की घटना से पूरा बिहार अस्तब्ध है और हम उनके पूरे परिवार के प्रती सच्छी सम्वेदना प्रगट करते हैं लेकिन नेता प्रतिपक्षते जस्ति यादो जी से ये सवाल भी पूछना चाहते हैं कि अभी कुछ दिन पहले आप पश्ची मंगाल में जाकर के मंदा दिदी के सुशाषन की तारीफ कर रहे थे उनके शाषनीय व्यवस्ता को दिनिया की सबसे अच्छी शाषनीय व्यवस्ता बता रहे थे मैं ते यसी यादो जी से पूछना चाहता हूं कि नेता प्रतिपक्षत यसी यादो जी अगर किसी एंडिये शाषित प्रदेश में मौब लिंचिंग की घटा में किसी की मौत होती है तो आप बड़ी-बड़ी बाते करने लगते हैं राजनीती करने लगते हैं हिंदू-मसल्मान करने लगते हैं इस पर भी जबान खुलेगी और आप बोलिएगा कि ममतादीजी के शाशन में मौब लिंचिंग में जब वर्दिधारी सुरक्षित नहीं है तो आम लोगों की क्या पश्रिम बंगल में बिहार के सब इंस्पेक्टर के हत्या मामले पर आजड़ी प्रवक्ता मृत्मी जेतिवारी ने दुख जाताया और कहा कि इस मामले की जाच होनी चाहिए कि बिहार के पुलिस इंस्पेक्टर कब और क्यों पश्रिम बंगल गए थे हैं ऐसे चोक का जिस तरह से हत्या हुई है परथम दृष्टिया ये मौब लिंचिंग का मामला परतीत होता है वो किसी मामले को लेकर के बंगल गए थे और उसी में पीट-पीट कर लोगों ने घेर कर उनकी हत्या कर दी किन कारणों से हत्या हुई है अभी इसका पता नहीं चल पा रहा है तो हम सरकार से मांग करते हैं कि इसका जाच करके पता सरकार करे ये बहुत ही दुखद घटना है निंदनिया है अफ्सोस जनक है जाच करके दूद का दूद और पानी का पानी करना चाहिए बताना चाहिए कि किन कारणों से उनकी जान गई है अगली खबर की और बढ़ेंगे मदुबनी हत्याकान के बाद शुक्रवार को करणी सेना के उत्पाद ने इलाके में समाजिक तनाव बढ़ा दिया करनी सेना के समर्दकों ने आरोपी के गाउँ पर हमला कर दिया लोगों से मार्पिट के बाद आरोपी के घर में आग लगा दी गई करणी सिना ने हमने के दोरान वहां तेनार पुलीस के जवान और अधिकारी भी गाहां छोड़कर भाग खड़े हुए हम बोले हमको भी धका मुपी किया हमारा विछोना उचोना में आग लगा दिया इसके बाद इस घर में भुजा भाशी रचे जो भाद दूसरे आपनी का चल सेखर मिस्रा का है काम गरामी का उसमें आग लगा दिया आग कैसे लगी है तो हम जनकारी नहीं है लेकिन हम लोग को सुचना प्राफ दूसरे जनी हो गई है अग लग गई है सुचना पाकर एक यूनिक मेरा पहले से यहाँ पत्नी और छोटी गारी से नहीं होने कि बड़ी गाई हम लोग लेकिन है तो कि मेरा देगों की नहीं है सराकेला करसाबा जिले के इचा गड़ थाना क्षित्र में जनली हातियों का आतंक थमने का नाम नहीं ले रहा है आए दिन हातियों के जुंड घरों खेत में लगे फसलों और जानमाल को नुकसान पहुंचाते रहते हैं गुरुवार की रात जुंड से बिच्रे एक हाति ने में साड़ा गाम में जमकर उत्पात मचाया हाति ने गाम के दो लोगों के घर को पूरी तरह से छती गरस्त कर दिया साती घर में रखे अनाच को भी चट कर गये मामले में ज्यामूमों नेता पश्योपती बाग्ची न मैसड़ा गाउं में दो तिंटो घर को तोड़ दिया घर में रखा हुआ अलमैरी गोद्रेज और बहुत सारा सामान च्छतिगरस हो गया बन विभाक्स इसका मौज़ा के लिकर हम लोग परसासान से मांग भी किया हैं इसका जल से जड़ छपरा में जिलादीकारी निलेश राम चंदर देवरे ने फसल की कटाई की आपको पता दे की गड़का प्रखंड के रेडियो गाउं में डियम ने खोद विश्वजीत सिंग के खेत में जाकर गेहों की कटाई की दरसल अर्थ और निदेशाले द्वारा प्रतिवर्श उपज का अनुमान लगा जाता है और डियम ने कटाई से प्राप्त गेहूं 23 किलो 134 ग्राम पाया जो प्रती हेक्टेर के सम्क तो ले रहा है लातिहार के बालुमा तरसित्व वन विभाग के अधिकारियों ने श्रीक्रवार को दो मूवाले साफ को जंगल में छोड़ दिया आपको बता दे कि यह सम्क बालुमा तरसित्व विभाग के दिवाकर नगर मुहले में मिला था जिसे अस्थाने लोगों ने वन विभाग को स्वाप दिया था और इसी खबर के साथ इस बुलेटिन में फिला लित नहीं नमस्का